Hi everyone, welcome to abhipedia SSC channel powered by Abhimanyu IAS. So students, आज के सेशन में हम डिस्कस करने जा रहे हैं RAPID REVISION SERIES का पार्ट टू, राइट? तो पार्ट वन इससे पहले हमने डिस्कस किया था जिसमें कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रहे थे, राइट? तो सिमिलरली आज के सेशन में मैं कुछ इंपॉर्टेंट फ्रेजल वर्ब्स और प्रेपोजिशंस के इसमें क्वेश्चंस ऐड ऑन किए हैं, राइट? तो आप एक बार क्वेश्चंस की तरफ हम मूव करते हैं। जैसे कि क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है हमारे सामने, right? Statement saying question number one, she doesn't exercise anymore because she has put blank weight. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहती हैं, जैसे CHSL और SSC की जितने भी एग्जाम्स होते हैं तो कुछ क्वेश्चंस फ्रेजल वर्ब्स के भी रहते हैं स्टूडेंट्स। तो ये सारी पुट से रिलेटेड फ्रेजल वर्ब्स हैं कुछ इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट जो सेशन रहेगा हमारा अगला, उसमें मैं लुक वाली वर्ब्स जितनी भी रहेंगी इंपॉर्टेंट ट्वेल्व टू फिफ्टीन के अराउंड, तो लुक वाला पेयर हम उसमें करेंगे नेक्स्ट क्लास में। तो आज हम पुट वाले करेंगे। तो यहाँ पे क्या बोलना चाह रहा है, she doesn't exercise any more because she has put blank weight, right? तो एक्चुअली पुट ऑन भी होता है, पुट इन भी होता है, पुट बाय भी होता है, पुट डाउन भी होता है। ये फ्रेजल वर्ब सारी ही हैं, बट हमें यहाँ पे कॉन्टेक्स्ट, हमें मीनिंग्स पता होंगे तभी हम यहाँ पे कर पाएंगे। तो यहाँ पे जो राइट आंसर बनेगा स्टूडेंट्स क्या हो सकता है, पुट डाउन भी होता है वैसे तो। पुट डाउन, जब हम पुट के साथ फ्रेजल वर्ब है पुट डाउन, डाउन नीचा होता है बेसिकली, जब हम किसी को थोड़ा डिग्रेड समझते हैं, नीचा दिखाते हैं, राइट? तो उस, उस कॉन्टेक्स्ट में तो पुट डाउन करते, पुट डाउन का यूज किया जाता है। जैसे कोई ओपिनियन दे रहा है तो हमें लगता है कि नहीं ये विचार सही नहीं है, तो पुट डाउन कर दिया, डिग्रेड करना, राइट? सो डाउन मीन्स नीचे होता है, तो इसका मीनिंग तो टू डिग्रेड लिख सकते हो आप। तो यहाँ पे तो कोई कॉन्टेक्स्ट ऐसा चल नहीं रहा, अगर इस फर्स्ट सेंटेंस की अगर हम बात करें, राइट? तो यहाँ पे तो पुट डाउन तो एलिमिनेट हो जाएगा। अब जैसे पुट डाउन होता है तो डाउन अगर नीचे है तो पुट अप भी होता है एक, तो पुट अप भी एक फ्रेजल वर्ब होती है जिसके दो तीन मीनिंग होते हैं पुट अप के, राइट? तो पुट अप का मीनिंग क्या होता है, पुट अप का मीनिंग किसी को अपग्रेड करना, अप मीन्स ऊपर होता है, डाउन मीन्स नीचे होता है, तो ये आप अपग्रेड लिख सकते हो। तो यहाँ पे अप तो नहीं है, लेकिन मैंने पुट डाउन और पुट अप का आपको बता दिया, ठीक है। तो पुट बाय, पुट बाय भी होता है, पुट बाय होता है सेविंग करने की सेंस में, टू सेव मनी, ठीक है। जब हम पैसे को बचाते हैं तो उसको सेविंग को पुट बाय बोलते हैं। यहाँ पे जो एक्चुअल जो आंसर बनेगा हमारा that is put on, right? तो पुट ऑन के दो तीन मीनिंग होते हैं। पुट ऑन फ्रेजल वर्ब जो होती है उसके दो से तीन मीनिंग बनते हैं। पुट ऑन एक तो होता है गेन करना। She doesn't exercise any more means वो बोलना चाह रही है वो एक्सरसाइज नहीं करती है बिल्कुल भी, क्योंकि उसका जो वेट, वेट है वो पुट ऑन हो गया, मतलब बढ़ गया है, वो गेन कर लिया उसने इतना ज़्यादा, ठीक है। जो फैटी हो जाता है इंसान वो फिर एक्सरसाइज नहीं कर पाता, राइट? तो पुट ऑन का एक मीनिंग तो होता है स्टूडेंट्स टू गेन, मैं यहाँ लिख देता हूँ जो हमारा आंसर बना दैट इज पुट ऑन, और इसका पहला मीनिंग लिख लें आप कॉपी पे, टू गेन होता है।
और सेकंड मीनिंग है इस, इसका जो है प्रिटेंड करना भी होता है। पुट ऑन का मीनिंग प्रिटेंड सेंस में भी होता है, प्रिटेंड करना, बहाना बनाना, शो ऑफ करना, राइट। और पुट ऑन का एक और मीनिंग भी होता है, दैट इज टू वियर। इसका मीनिंग पहनना भी होता है। जैसे मैं बोलता हूँ she put on a beautiful watch, she put on a beautiful watch, तो यहाँ पे हम इसको वियर वाली सेंस में यूज कर रहे हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन का जो राइट आंसर बनेगा that could be option number A, right. She doesn't, she doesn't exercise anymore because she has put on weight. Question number second, second question, my father put blank the money to buy the house. तो आई जस्ट टोल्ड यू, जैसे put, my father put blank the money to buy the house, तो मेरे फादर ने क्या किया, मतलब पैसे को ये सेव करने के वे से यूज करना चाह रहे हैं, राइट। तो यहाँ पे बेसिकली जो है बाय आएगा। अभी मैंने आपको बताया कि पुट बाय क्या होता है, टू सेव करना, टू सेव। पुट अप, एक तो मैंने अपग्रेड भी बताया, पुट अप का मीनिंग स्टे करना भी होता है, पुट अप फ्रेजल वर्ब का मीनिंग स्टे भी होता है और अपग्रेड सेंस में भी होता है, राइट। तो ये ध्यान रखना यहाँ पे सेविंग के कॉन्टेक्स्ट में कि मेरे जो फादर हैं उन्होंने पैसे को क्या किया, सेव किया है टू बाय द हाउस, घर को खरीदने के लिए, ये बोलना चाह रहे हैं। Come to the question number third. So will the last one to leave please put blank candles, right. तो कैंडल्स को बुझाने की बात कर रहा, कर रहा है यहाँ पे, राइट। तो यहाँ पे बोल रहा है will the last one, questioning context में इंट्रोगेटिव स्टेटमेंट है, will the last one to leave please put off, put off आएगा, पुट ऑफ तो यहाँ पे ऑप्शन में नहीं है, राइट। तो यहाँ पे आएगा एक्सटिंग्विश के लिए एक फ्रेजल वर्ब का यूज किया जाता है, दैट इज पुट आउट। तो put out phrasal verb very very important, C इसका राइट आंसर बनेगा। <coughs> और पुट आउट का मीनिंग होता है students, put out phrasal verb का मीनिंग होता है टू एक्सटिंग्विश, टू एक्सटिंग्विश, राइट, बुझाना। जैसे मैं बोलूंगा please put out the lamp, तो please put out the lamp के लिए मतलब हम ये बोलना चाह रहे हैं कि लैंप को बुझा दीजिए। तो पुट आउट फ्रेजल वर्ब का यूज किया जाता है in context of basically extinguish के कॉन्टेक्स्ट में। Come to the question number fourth. When your salary is, uh, in good blank something against contingencies. इसका मीनिंग बेसिकली इमरजेंसीज होता है इस वर्ड का, ठीक है। जैसे कोई प्रॉब्लम आती है, डिफिकल्ट टाइम आता है, राइट, तो वहां पे जो है हमें बोल, बोल रहा है कि हमें सेविंग करनी चाहिए सो that हमारा जो पैसा है, मीन्स हमें कॉन्टीजेंसीज में, मीन्स इमरजेंसीज में जो है हमें हेल्प हो, राइट। तो यहां तक, अ, ये बोल रहा है स्टूडेंट्स। तो यहाँ पे क्या आना चाहिए बेसिकली, अभी मैंने आपको बताया था एक पुट बाय, राइट। पुट बाय का मीनिंग मैंने बताया सेव करना चाहिए, पुट बाय भी सेविंग होती है। तो पुट बाय की सेंस में यहाँ पे तो अकेला ही बाय है, पुट तो लगा नहीं रहा, राइट। तो यहाँ पे जो राइट आंसर बनेगा दैट इज ई, पुट असाइड। तो पुट असाइड और पुट बाय, इन दोनों फ्रेजल वर्ब का जो मीनिंग होता है वो सेम ही होता है, ठीक है। तो उसको हम बोल सकते हैं टू सेव करना, सेविंग के लिए यूज कर, की जाती है दोनों ही phrasal verb, put aside and put by, both the phrasal verbs have the same meaning, that is to save. To saving लिख दिया मैंने वहां पे गलती से, राइट। तो टू सेव आप लिख सकते हो या आप डायरेक्ट ही सेविंग लिख सकते हो, राइट। सेविंग्स करना बेसिकली, ठीक है, ताकि जो डिफिकल्ट टाइम जब आता है तो हम अपने पैसे को बचा के रखेंगे तो फायदा होगा, ठीक है। तो ये बोलना चाह रहा है कि जब आपकी सैलरी अच्छी होगी तो आप जो है कुछ पैसे को सेव करो ताकि जो है इमरजेंसीज में वो काम आए, ये बोलना चाह रहे हैं। अब यहाँ पे सी ऑप्शन में भी एक बड़ी अच्छी फ्रेजल वर्ब है, दैट इज पुट ऑफ, और ये भी काफी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछी जाती है, इवन बैंकिंग के एग्जाम्स में भी इसको पूछा गया एक दो बार, राइट, एसबीआई के एग्जाम्स में। सो पुट ऑफ को जो है बेसिकली एसएससी में भी पूछा जाता है, सीएचएसएल में भी पूछ सकता है, कोई चैलेंज नहीं है, राइट। तो पुट ऑफ का मीनिंग होता है जैसे सपोज आपने कहीं पे जाने के लिए डिसाइड किया है, लाइक सपोज आपने कल कहीं जाना है लेकिन अचानक से बहुत, अ, डाउनपोर हो जाती है, डाउनपोर मीन्स, अ, बहुत बारिश पड़ जाती है और आप अपने प्लान को कैंसिल कर देते हो, राइट। सो आप बोलोगे due to heavy rains I put off my journey, कि मैंने उसको पोस्टपोन कर दिया, स्थगित कर दिया, राइट। तो पुट ऑफ का मीनिंग आप लिख सकते हो टू कैंसिल कर देना, पोस्टपोन कर देना, राइट, उसको कैंसिल आउट कर देना। Come to the question number 5। अब ये हमारा चला क्लोज टेस्ट। तो as we know cloze test क्या होता है, बेसिकली इसको रैपिड फिलर्स भी बोला जाता है students. This particular question is also known as rapid fillers और we can also call it cloze test. तो यहाँ पे वोकेबुलरी का एक चेक होता है बच्चे का, बड़े क्लोज वर्ड्स गिवन होते हैं, इसी क्वेश्चन को नाम दे दिया गया क्लोज टेस्ट का। सो फर्स्ट ऑफ ऑल एक बार आप इसको रीडिंग दें पूरे पैराग्राफ को, फिर अकॉर्डिंगली जो है हम इसको करते चलेंगे। तो statement saying in a strange blank the production and the consumption of the event become cause for concern. Blank wonders whether newer forms of non-caring or violence are appearing. Somehow silence even blank quietly suppresses a meditation on such events. Blank a professor, I can recollect the number of occasions when my students have cried as we discussed Such events in class blank, society seems so indifferent. So this is all about the passage. जो कब, कभी भी जब आप क्लोज टेस्ट करते हो तो पहले उसको एक बार रीडिंग देना चाहिए complete. So first of all you have to read the whole paragraph, then after उसको अंडरस्टैंड करें। कुछ पैसेजेस जो है पॉजिटिव और नेगेटिव कॉन्टेक्स्ट के ऊपर भी डिपेंड होते हैं, राइट, तो उसके ऊपर भी आधारित होते हैं। तो अकॉर्डिंगली आपको थोड़ा ओवरव्यू लेना है, ब्रीफ ओवरव्यू, और देखना है कि वहां पे क्या आ सकता है। तो in a strange, in a strange way, in a strange form, तो ये बड़ा सिंपल सा है। आई थिंक फिफ्थ का तो सब, सभी बच्चे एक ही सोच रहे होंगे, that is the right answer A. In a strange way होता है, ठीक है। तो ये सही जगह पे सही वर्ड को लगाना, ये एक आर्ट है, कला है, to put the right word at the right place, clear. तो in a strange form, in a strange step, in a strange method, ये आउट ऑफ कॉन्टेक्चुअल वोकेबुलरी है ये, तो इन अ स्ट्रेंज वे होता है। सो नेक्स्ट आगे मूव करते हैं सेकंड ऑप्शन पे। In a strange way the production and the consumption of the event become cause for concern. अब सेकंड में बोल रहा है blank wonders, one wonders, anyone wonders, someone wonders और समबडी वंडर्स, राइट। तो देखो एनीवन भी कोई एक है, वन भी एक ही है, देखा जाए समवन भी एक है, समबडी भी एक है। तो एक्चुअली ये समवन, ये इंडेफिनिट प्रोनाउंस है, एनीवन भी इंडेफिनिट प्रोनाउन है, समवन भी, समबडी भी, तो ये नहीं आएंगे यहाँ पे, क्योंकि हम किसी एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल को रेफर नहीं कर रहे हैं यहाँ पे। जब हम वन, वन का यूज करेंगे यहाँ पे, वन ये बेसिकली यहाँ पे प्रोनाउन का काम कर रहा है, this is the impersonal pronoun, right. और प्रोनाउन जो होता है वन, वो इन जनरल सभी को ही रेफर कर रहा है। जैसे हम बोलते हैं one must do one's duty to one's country, right. तो one must do one's duty to one's country, ये सी एच एस एल का क्लोज टेस्ट एक्चुअली पेपर में आया हुआ है पहले, ठीक है। तो जितने भी क्वेश्चंस हम कर रहे हैं ये इंपॉर्टेंट है, कुछ इसमें नए एड ऑन हुए हैं, कुछ पिछले प्रीवियस ईयर एग्जाम्स के उठाए हुए हैं, राइट। तो ये एंड पॉइंट पे अब आपको पता है ट्वेंटी, इलेवेंथ अप्रैल से स्टार्ट है एसएससी के एग्जाम सीजीएल के। तो अब वही क्वेश्चंस मेरी कोशिश है कि हम वही दे रहे हैं जो आपके पॉइंट ऑफ व्यू से एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं, मतलब जो आ सकते हैं, ठीक है। तो वन यहाँ पे आएगा स्टूडेंट्स, हम किसी एक पर्टिकुलर बात को नहीं कर रहे हैं, इन जनरल बात कही जा रही है यहाँ पे। So the right answer would be one. One wonders whether newer forms of non caring और violence are appearing, somehow silence even. अब नेक्स्ट पे जाते हैं, साइलेंस समहाउ, यहाँ पे बोल रहा है समहाउ साइलेंस, इसका कंपैरिजन कर रहा है अब यहाँ, ठीक है, साइलेंस इवन। तो यहाँ पे क्या होना चाहिए बेसिकली, अटेंशन, साइलेंस और अटेंशन, बायस, रिगार्ड, इंडिफरेंस। तो आप अगर आगे देखोगे ना तो यहाँ पे भी देखो इंडिफरेंट यूज कर रहा है, ठीक है, सीम सो इंडिफरेंट। तो इसका राइट आंसर बनेगा साइलेंस इवन, या तो मतलब चुप हो जाओ या इंडिफरेंट हो जाओ, ठीक है। इंडिफरेंट होता है बेसिकली जो सेम रहता है, प्लेजर हो हैप्पीनेस हो, मतलब इंडिफरेंट बेसिकली इसमें कोई डिफरेंस नहीं होता, फर्क नहीं नजर आता, राइट, उसी को इंडिफरेंट आएगा, ठीक है। तो वहां पे बेसिकली कॉन्टेक्स्ट के अकॉर्डिंग बनेगा indifference. Come to the question number eighth.
अब फिर नेक्स्ट क्या आ जाएगा, तो आगे बोल रहा है quietly suppresses a meditation on such events blank a professor, like a professor, like a professor, as a professor, being a professor. तो बीइंग तो आप यहां सोचना मत, बीइंग नहीं आएगा क्योंकि बीइंग डायरेक्ट ऐसे नहीं हम बोलते ना बीइंग अ रेनी डे। अगर मैं ऐसे बोलता हूं बीइंग अ रेनी डे, राइट, तो ये भी समटाइम्स एरर आ जाता है पेपर में, बीइंग अ रेनी डे, तो ये रॉन्ग है। तो हमें स्टार्टिंग में यहां पे लिखना पड़ता है it, it being a rainy day, ठीक है जी। अब जैसे मैं बोलूंगा being a destitute, I admitted him, so he being a destitute, तो यहां पे एज अ प्रोफेसर आएगा इंस्टेड कि मैं यहां बीइंग अ प्रोफेसर लगाऊं। So C would be the right answer, right. तो ये हमारा हो गया। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन्थ पे आ जाएं। This is a blank, actually थोड़ी सी मिस्टेक है यहाँ पे, ये जो ऑन है एक्चुअली ना, ये यहाँ आएगा, तो थोड़ी करेक्शन कर लेना, मैं यहाँ पे करवा देता हूँ। ऑन एक्चुअली ब्लैंक के बाद रहेगा तभी यहाँ पे सेंस बनेगी, थोड़ा बाय मिस्टेक वो पहले लगा दिया है। तो this is a blank on his character, so this is a, uh, this is a blot on his character, this is a blur on his character, this is a slur on his character, this is a spot on his character. तो देखो अगर in out of four option student सबसे पहले एलिमिनेशन मेथड लगाओगे तो आपको पता है ब्लर तो यहाँ पे नहीं आएगा, क्योंकि ब्लर का मीनिंग तो धुंधला होता है, ब्लर का मीनिंग तो होता है जो which is not clear, means unclear, right, जो चीज अनक्लियर है, धुंधली है। तो ब्लर का तो यहाँ कोई कॉन्टेक्स्ट नहीं है, तो ये स्पॉट आएगा, ब्लॉट आएगा, इसका मीनिंग भी डिसग्रेस होता है, दाग धब्बा जिसको हम बोलते हैं, या इंसल्ट बोल सकते हो, राइट, इसका मीनिंग भी सेम है और ब्लॉट का मीनिंग भी सेम है। तो blot is also insult disgrace, slur is also insult disgrace, spot is also insult disgrace, जो कलंक होता है, दाग होता है, धब्बा होता है। अब कैसे एलिमिनेट करें? एक ऑप्शन तो हमने एलिमिनेट कर दी ब्लर, जो कि कॉन्टेक्चुअल नहीं है यहाँ पे, तो वो तो डायरेक्ट आपने एलिमिनेट कर दिया। लेकिन ब्लॉट, स्लर और स्पॉट को कैसे एलिमिनेट करोगे? अब कुछ ना कुछ तो मेथड होगा ना, कोई ना कोई तो बात होगी जिसके थ्रू आप यहाँ पे एलिमिनेशन मेथड लगाओगे और राइट आंसर तक पहुंचोगे। तो अगला जो मेथड है ना वो है प्रपोजिशन का। एक्चुअली ये ऑन हमें क्लियर करेगा कि यहाँ पे आना क्या है, क्योंकि ये जो स्पॉट होता है ना, स्पॉट, तो स्पॉट के साथ देखो हम ऐसे बोलते हैं डिसग्रेस टू, टू लेता है, स्पॉट टू ब्लॉट टू, इनके साथ प्रेपोजिशन टू आती है, राइट। तो यहां पे ये दोनों ही एलिमिनेट हो जाएंगे, ना ब्लॉट आएगा ना ही आपका स्पॉट आएगा, तो बचा स्लर। तो इसका मतलब ये हुआ कि स्लर अपने साथ ऑन लेता है, तो स्लर के साथ लगती है प्रेपोजिशन ऑन। तो कुछ ना कुछ मेथड होता है, ऐसा नहीं है कि आप वहां पे जो है यहाँ पे कोई फ्लूक लगाओगे पेपर में, तुक्का लगा के आ जाओगे, तो आपको फिक्स्ड प्रेपोजिशन का अच्छा नॉलेज होगा। कई ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जहां पे फिर प्रेपोजिशन, फिक्स्ड प्रेपोजिशन का अच्छा अगर आपको ज्ञान होगा तो आप एलिमिनेशन मेथड लगाओगे और अपने राइट आंसर तक पहुंच जाओगे। तो स्लर के साथ ऑन लगता है, मीनिंग तीनों का सेम है। Blot is also insult, disgrace, right. Slur का मीनिंग भी वही होता है, दाग, धब्बा, कलंक, ठीक है, डिसग्रेस कर देना, ठीक है। Spot is also same like that, right, meaning में सेम है, बट प्रेपोजिशन के आधार पे आप यहाँ पे अपने राइट आंसर पे जाओगे। सो स्लर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। Come to the question number tenth. The blank of private limited companies is in the hands of its directors. So the managers of private limited companies, the administrators of private administration, private companies का होता है, लिमिटेड कंपनीज का, no. The right answer is management. The management of private limited companies is in the hands of its directors. So C would be the right answer over here. Come to the question number 11th. Ram, the prince for Ayodhya, blank his siblings. अच्छा क्वेश्चन है, ऑप्शंस uh, काफी अच्छे हैं इसके, तो आप एक बार चेक करें स्टूडेंट्स क्या हो सकता है। What could be the right answer for this particular question? Option A बोल रहा है अडोर्ड आएगा, ऑप्शन बी बोल रहा है आपका अडोर्ड आएगा, ऑप्शन सी बोल रहा है विशिएटेड आएगा और ऑप्शन डी बोल रहा है एंडेंजर्ड आएगा। तो मैं आपको एक बात बता दूं कि एंडेंजर्ड का तो कोई लिंक यहाँ पे नहीं है। थोड़ा अगर आपकी पकड़ अच्छी हो तो एकदम से क्वेश्चन के आधार पे ये तो डायरेक्ट एलिमिनेट हो जाएगा, ये तो नहीं आएगा। अब ये क्या होता है, विशिएटेड का मीनिंग भी होता है इंसल्ट करना, राइट, किसी को इंसल्ट करना या वी कैन से डिफेम करना, नेगेटिव वर्ड है ये भी, तो वो अपने सिबलिंग्स को डिफेम थोड़ी करेगा, ये भी ड्रॉप हो जाएगा, नहीं आएगा। अब यहां पे क्लोज ऑप्शंस है ए या बी, अडोन्ड आएगा या अडोर्ड आएगा, राइट। तो अडोन जो ए वाला वर्ड है ना, बेसिकली इसका मीनिंग होता है स्टूडेंट्स, जब हम जैसे ट्री होता है ना, किस क्रिसमस ट्री होता है, ऐसे करके ट्री होता है ना क्रिसमस, तो जब क्रिसमस आती है तो उस ट्री को हम क्या करते हैं, हम उसमें बेल्स लगाते हैं, ठीक है, उसमें हम बल्ब्स लगाते हैं, उसको डेकोरेट करते हैं। तो अडोन्ड का मीनिंग तो डेकोरेट होता है, डेकोरेशन होता है। तो अयोध्या जो प्रिंस, मतलब अयोध्या के जो प्रिंस है श्री राम भगवान जी, वो अपने ब्रदर्स को, सिबलिंग्स को डेकोरेट थोड़ी करेंगे। तो बचा क्या, हमारे पास बचा अडोर। अडोर्ड मीन्स होता है बेसिकली प्रेज करना, राइट। तो वो प्रेज करते हैं अपने उस, जो उनके सिबलिंग्स हैं उनकी प्रेज करेंगे, ना कि यहाँ पे अडोन करेंगे। तो अडोन और अडोर्ड का ध्यान रखना है। अडोन मीन्स टू डेकोरेट होता है बेसिकली, जब हम किसी चीज को सजाते हैं, सजा, सजावट करते हैं किसी चीज की, there we use adorn, right. So adored would be the right answer over here. Come to the question number twelfth, water under the bridge, idioms है। So water under the bridge, तो ब्रिज के नीचे वाटर ही तो होता है। अब इसमें तो कुछ नया नहीं है, राइट, कि जो पुल होता है, ब्रिज होता है, उसके नीचे से वाटर ही तो जाता है, है ना। कुछ भी है, नाला है कोई या कोई रिवर है, तो ब्रिज है ऊपर, नीचे से वाटर जा रहा है, तो इसमें कुछ डिफरेंट नहीं है। सो पास्ट इवेंट्स जो होती है ना वो आर नो, नो लॉन्गर इंपॉर्टेंट। तो इसका कॉन्टेक्स्ट कुछ ऐसे बनाना है आपने कि पास्ट की जो इवेंट्स होती हैं, जो भी हमारे लाइफ में पहले पास्ट में हो चुका है, उसको लेके हमें ज़्यादा प्रॉब्लम टेंशन्स नहीं लेनी चाहिए, ठीक है, हमें आगे देखना चाहिए। तो past events are no longer important, right. तो इसका आंसर कुछ ऐसे बनेगा ट्वेल्थ का। बाकी ऑप्शंस कर लेते हैं। ये saved by the bell, saved by the bell, जैसे स्कूल्स में ऐसे कई बार होता था कि भाई लास्ट कोई पीरियड चल रहा है, ठीक है, और जो है किसी बच्चे से टीचर ने क्वेश्चन पुट कर दिया, राइट, अभी क्वेश्चन वो आंसर देने ही वाला होता है, तब तक बेल बज जाती है कि छुट्टी होगी, जैसे स्कूल्स में होता है छोटी क्लासेस में, राइट। तो ये हो गया सेव्ड बाय द बेल। तो सेव्ड बाय द बेल का राइट मीनिंग क्या बनेगा स्टूडेंट्स? मीन्स वो बंदा जो है बच गया, बाल बाल बच गया। तो saved at the last moment. तो सेव्ड बाय द बेल भी बोलते हैं इसको, नैरो एस्केप भी बोलते हैं इसको, बाल बाल बचने को हेयर ब्रेड्थ भी बोलते हैं इसको। दो तीन इडियम्स हैं, ध्यान रखना। तो किसी डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट में पूछा गया इडियम है, so saved at the last moment करें यहाँ पे। बाकी when time is in your favour बिल्कुल इरेलीवेंट है। The bell rings at the most opportune opportune time, मतलब अच्छा टाइम, बिल्कुल गलत है ये, ठीक है। Prayers are answered when the church bell rings, बिल्कुल इरेलीवेंट है। तो यहाँ पे आंसर जाएगा हमारा saved at the last moment. Come to the question number fourteenth, flea market. अच्छा इडियम है flea market. So a market for semi precious stones and jeweller, a market where stolen goods are sold, a street market selling second hand goods, a small but crowded and noisy place, right. तो ये फ्ली मार्केट जो बेसिकली इडियम है, इसको यूज किया जाता है स्टूडेंट्स जो सेकंड हैंड थिंग्स होती हैं, ठीक है, जहां पे जो है हमें सेकंड हैंड सामान मिलता है, ठीक है, चोरी वाली चीजें जहां मिलती हैं वो मत करना। स्टोलन गुड्स के लिए फ्ली मार्केट यूज नहीं होता है। So the right answer is C. Come to the question number fifteenth, down to the wire, right. Down to the wire, ये भी अच्छा इडियम है। Removing the bondage that is keeping on down the last second before the bomb explodes to denote a situation whose outcome is not decided until the very last minute, और finishing all one's resources to the last penny. तो डाउन टू द वायर का मीनिंग होता है students to denote a situation Whose outcome is not decided until the very last minute, right? कोई एक ऐसी सिचुएशन होती है जहां पे उसका जो आउटकम होता है, उसका जो रिजल्ट होता है वो बेसिकली डिसाइडेड नहीं होता बिल्कुल अंतिम टाइम तक, ठीक है, अंटिल लास्ट मिनट तक। Come to the question number 16, an axe to grind. An axe to grind का मीनिंग क्या होता है? इसका मीनिंग होता है students something done for selfish purpose, right. जैसे कोई फ्रेंड्स है आपके, आपको कभी याद नहीं करते, कभी आपको कॉल नहीं करते, बट कभी उनको आपके साथ कोई काम पड़ जाता है, उनको मतलब पड़ जाता है तो आपको कॉल आ जाती है, ठीक है। तो मतलब एक ऐसे जो होते हैं, तो यहाँ पे आप आंसर करें basically preparing for a flight बिल्कुल रेलिवेंट है, some important task to do little bit है बट कंप्लीट नहीं है, one once skill, a private end to serve करें यहाँ पे राइट आंसर कि अपना प्राइवेट होता है ना, जैसे प्राइवेट एक बंदे की एक प्राइवेट लाइफ होती है, है ना, अपनी पर्सनल जो लाइफ होती है प्राइवेट लाइफ, ठीक है। तो प्राइवेट एंड टू सर्व कि अपने उसकी सेवा चाहता है जब कोई बंदा प्राइवेट अपने मतलब के लिए, तो one skill skill should always be practised for और their edge becomes blunt, ये बिल्कुल ही गलत है, ये मत करें, ये रॉन्ग ऑप्शन है। Come to the seventeenth, one word, to cut up food specially meat. देखो मीट को बोल रहा है इनटू वेरी स्मॉल पीसेस, छोटे छोटे टुकड़ों में जब कर देना है, तो वैसे यहाँ पे बच्चे गलती करते हैं, कई बच्चे यहाँ टू चॉप भी सोचते हैं, लेकिन टू चॉप, चॉप तो बेसिकली हम जो है वेजिटेबल्स को भी करते हैं ना, ठीक है, तो चॉप यहाँ पे नहीं आएगा। तो एक्चुअली एक और ईडियम भी इसके लिए यूज होता है स्टूडेंट्स, जब मीट को ना छोटे छोटे टुकड़े उसके किए जाते हैं तो उसको मिन्स मीट बोलते हैं, that is called mince meat. ये भी एक ईडियम है, ध्यान रखना। और मिन्स मीट होता है जैसे मीट को जब हम छोटे छोटे उसके पीसेस करते हैं ना, तो उसका जो कीमा बनाते हैं, तो that is called mince meat actually, right. तो राइट आंसर यहाँ पे ना तो टू ग्राइंड होगा, ना ही टू चॉप होगा, ना ही टू क्रम्बल होगा। Right answer is to mince. और मिन्स से ही मैंने जोड़ दिया, मिन्स मीट इकट्ठा भी लिख सकते हो आप, मिन्स मीट ही होता है बेसिकली कीमा बनाना। Next eighteenth, the action of repeating something aloud, aloud means in a very loud voice, right, from memory. तो मेमोरी से, दिमाग से, मतलब उसको रिपीट करना बेसिकली, जैसे छोटी क्लास में होता था रिसाइट करवाते थे, ठीक है। तो यहाँ पे पैराफ्रेज तो नहीं होगा, पैराफ्रेज ये होता है कि कोई सिचुएशन है, क्लास में ग्रुप्स बना दिए या डिफरेंट डिफरेंट बच्चों को वो सिचुएशन बता दी कि उसके ऊपर सोचो। फिर क्या होता है, टीचर जो है थोड़े टाइम के बाद जो है बच्चों से उनकी थॉट्स पूछता है और फिर एक फाइनली जो है वो एक निष्कर्ष पे निकलते हैं कि ये जो मैंने आपको दिया था इस पे ये फाइनल जो है इसका कंक्लूजन है, that is called paraphrasing, right. तो रेंडिशन भी नहीं होगा। और एरुडिशन क्या होता है बेसिकली, एरुडाइट क्या होता है, एरुडिशन ये आंसर नहीं है बेसिकली, ये आंसर मत सोचना आप, ठीक है। मुझे आगे लगाना था एक्चुअली, गलती से लगा दिया। एरुडिशन होता है स्टूडेंट्स जो पर्सन जो स्कॉलर होता है, लर्नड पर्सन, राइट, जिसको बहुत नॉलेज होता है। Clear? So we here in Abhimanyu Institute we have erudite faculties. ठीक है, क्वालिटी वाइज हमारी जो फैकल्टीज हैं बहुत अच्छी हैं, एरुडेशन ऐसे यूज किया जाता है। और यहाँ पे राइट आंसर ये हो जाएगा, D would be the right answer, recitation, recitation. Next nineteenth, the process by which air is circulated through mixed with or dissolved in a liquid or substance, right? तो वॉलेटाइल तो मे बी आपने केमिस्ट्री में पढ़ा हो, ये तो एलिमिनेट हो जाएगा, ठीक है। एफ्लूवियम और जो है ये जो मियाज्मा है, ये पता क्या होता है, ये होता है बेसिकली जो फैक्ट्री वगैरह होती है ना, जहाँ पे आपने देखा होगा कि जहाँ पे इंडस्ट्रियल एरिया होता है या कोई फैक्ट्रीज वगैरह होती हैं, वहाँ पे धुआँ निकलता है और वहाँ पे स्मेल भी रहती है, स्मेल होती है, बैड स्मेल। इन दोनों का मीनिंग सेम लिख लेना, बैड स्मेल से डिनोट करते हैं बैड स्मेल को ये, राइट, गंदी जो बदबू होती है, stinking area, right, so bad smell हम बोल सकते हैं। तो एरिएटिंग इसका राइट आंसर बनेगा A. Come to the twenty, question number twentieth, the lower jaw bone in mammals and fishes. अब ट्रंक तो आपको पता ही होगा स्टूडेंट्स, ट्रंक तो नहीं होगा, ट्रंक तो सूंड को बोलते हैं जो एलिफेंट की होती है, और स्नाउट बेसिकली चोंच को बोलते हैं, नोज को बोलते हैं, राइट। और बी का आपको पता होना चाहिए, बर्ड को बोलते हैं जो पक्षी होता है। तो एक ही ऑप्शन बचा हमारा और यही इसका राइट आंसर है, दैट इज मैंडिबल। मैंडिबल इसका राइट आंसर बनेगा, mandible, right. Come to the question number 21, urge someone to act in a violent और अनलॉफुल वे। तो अनलॉफुल वे में जो किसी को अर्ज करता है किसी को करने के लिए, वॉयलेंट और अनलॉफुल वे में, राइट, दैट इज इंस्टिगेट, भड़काना किसी को, राइट। एक उकसाना होता है, वो प्रोवोकिंग होती है, बट इंस्टिगेट करना मतलब आप किसी को भड़का रहे हो कि तुम कुछ गलत करो, वॉयलेंस करो, राइट, अनलॉफुल इलीगल वे में, दैट इज कॉल्ड इंस्टिगेट, और इंस्टिगेट से फिर इंसाइट बन जाता है। Come to the question number twenty second, error के क्वेश्चन है students. With ambition one can achieve nothing, तो ये डिटर्मिनर का क्वेश्चन है बेसिकली, राइट, वहां पे नथिंग आएगा या एनीथिंग आएगा। With ambition the statement is going in positive, achieve word से हमें पता लग जाना चाहिए अचीव यहाँ पे पॉजिटिव है। जब ये पॉजिटिव है तो पॉजिटिव के साथ तो आपको पॉजिटिव ही वर्ड लगाना पड़ेगा ना यहाँ, तो ऑप्शन बनेगी हमारी सी, और इसको हटाएं और यहाँ पे लिख दें anything, right. So the right answer would be over here, that is anything. Come to the question number 23rd.
The interviewer asked the interviewee to what district he came from. Selection is there, choice is there. Interviewer ने उससे पूछा इंटरव्यू से कि तुम किस डिस्ट्रिक्ट से आते हो, राइट। तो जब कभी भी सेंटेंस में स्टूडेंट्स चॉइस हो, सिलेक्शन हो, तो वहां पे कभी भी व्हाट नहीं लगाते। सो चॉइस के लिए हम हमेशा यूज करते हैं विच का, राइट। जैसे मैं आपसे बोलता हूं which writer do you like, which singer do you like. Although जो विच होता है नॉन लिविंग थिंग्स में ही आता है, बट एक बात ध्यान रखना है, जहां पे सिलेक्शन होती है, चॉइस होती है, बहुत सारे ये लोग खड़े हैं और मैं बोलता हूं कि भाई इनमें से जो है मिस्टर शर्मा कौन है या इन लोगों में से मिस्टर गुप्ता कौन है। सो बोलूंगा which one is Mister Gupta, which one is Mister Sharma, right. Selection is there. So if there would be any implied selection, so we can use which with living being also. Remember this particular point, right? तो यहाँ पे जो right answer बनेगा to what गलत है स्टूडेंट्स, यहाँ पे instead of what we have to put over here which. तो इसको ड्रॉप करें यहाँ पे what को, सिलेक्शन है यहाँ पे, सिलेक्शन के लिए चॉइस के लिए हम हमेशा लगाते हैं which को। ये ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है, आ जाता है ये क्वेश्चन कई बार। चलिए, the clerk was not intimidated by his boss bullying. So what could be the right answer? अब यहां पे देखो जो बॉस के साथ जो एपोस्ट्रोफी लगा रहा है ना, वो गलत लगा रहा है वहां। यहाँ पे हमें कोई इसको यूज करने की लोड़ नहीं है क्योंकि हम यहाँ पे कोई पोजेशन नहीं शो कर रहे। तो his boss bullying आएगा direct, no need to use here apostrophe S. Come to the question number 25। He walked as if the earth belong to him. वो ऐसे चलता है कि जो अर्थ है, जैसे कि पूरी जो धरती है वो उसकी है, राइट। तो ये एक हाइपोथेटिकल स्टेटमेंट है, इमेजिनेशन है यहाँ पे, conditional statement is this, right. और इमेजिनरी और कंडीशनल स्टेटमेंट्स हमेशा स्टूडेंट्स ध्यान रखना है, हमेशा पास्ट टेंस को लगाया जाता है। कंडीशन में कभी भी प्रेजेंट और फ्यूचर टेंस नहीं लगाया जाता। जब यहाँ पे वॉकड आ रहा है तो आपको एकदम क्लिक हो जाना चाहिए, इमेजिनेशन है, एज if आ रहा है। ये देखो, ये एक्सप्रेशन if हो, एज if हो, राइट, वुड that हो, मैंने बताया था आपको। तो इनके साथ हमेशा जो हम पास्ट टेंस का यूज करते हैं और पास्ट टेंस का यूज करेंगे तो सी पार्ट गलत बनेगा, बिलोंग की जगह यहां लग जाना चाहिए belonged. Instead of belong it should be belonged over here, right. Come to the question number 26। This misogynist hates all mother in laws, lady doctors and housemaids. तो आपको मैंने बताया था स्टूडेंट्स, वो वहाँ पे एक कंपाउंड, अ, नाउन का फॉर्म है बेसिकली, राइट। तो मदर यहाँ पे नाउन है, प्राइमरी जो नाउन है उसी को प्लूरल करिए, ना कि लास्ट वाले नाउन को आप प्लूरल करोगे। ये वाला नाउन प्लूरल नहीं होगा, ठीक है। इस कंस्ट्रक्शन में हमेशा जो प्राइमरी नाउन होता है उसी को ही प्लूरल किया जाता है। तो यहाँ पे आंसर बना हमारा that is B, right. So this misogynist, misogynist होता है अ पर्सन हु हेट्स वुमेन, एक ऐसा बंदा जो औरतों से नफरत करता है, वुमेन से नफरत करता है, right. Come to the question number last and final है, twenty seventh.
27 क्वेश्चन डाले मैंने इसमें। A few tiles on Skylab were the only equipments that failed to perform well in outer space, right? A few tiles on the Skylab were the only equipments. तो जब हम नाउन पढ़ते हैं स्टूडेंट्स, तो वहाँ पे आपको मैंने बताया था कि कुछ ऐसे नाउन्स होते हैं जिनकी प्लूरल फॉर्म बेसिकली नहीं होती है, जैसे scenery, machinery, poetry, furniture, luggage, vacation, तो इनकी कभी भी प्लूरल फॉर्म नहीं होती है बेसिकली। तो यहाँ पे इक्विपमेंट्स का आप यहाँ पे एस को हटा दें, इसको रिमूव करें। नेक्स्ट क्लास में भी मैं कुछ फ्रेजल वर्ब्स भी डालूंगा स्टूडेंट्स, जिसमें मैं लुक वाले पेयर उठाऊंगा। लुक वाले में कम से कम अराउंड 15, 14 टू 15 फ्रेजल वर्ब जितनी भी लुक के ऊपर बनती हैं, जैसे पुट के ऊपर आपको मैंने कुछ आज बताई इंपॉर्टेंट, तो आपने ध्यान रखना पुट डाउन, ठीक है, पुट ऑफ बड़ी इंपॉर्टेंट है, पुट अप विद भी होती है, पुट अप विद जिसका मीनिंग टू टॉलरेट होता है। I can not put up with him, with that nasty fellow, I can not put up with him any longer, मतलब इस पर्सन को मैं ज्यादा अब टॉलरेट नहीं कर सकता हूँ। तो पुट वाले जैसे मैंने आज वाले इस, अ, स्टार्टिंग में क्वेश्चंस उठाए थे, सिमिलरली नेक्स्ट, अ, क्लास में मैं जो है लुक वाली वर्ब के इंपॉर्टेंट फ्रेजल वर्ब्स आपको सारे करवा दूंगा। लुक के ऊपर भी बहुत सारी बनती हैं, ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है। फेस के ऊपर भी बनती है, फेस अप भी होती है एक। तो ऐसे धीरे धीरे इन्हीं के साथ जो है जो पिछले प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं साथ में कुछ नए क्वेश्चंस ऐड ऑन करके फ्रेजेस में कुछ इस तरह से आपको, अ, पेपर से पहले पहले, अ, 4-5 लेक्चर्स में करवा दूंगा, राइट। तो आज के लिए इतना रहेगा। Thank you very much, take care, see you next video.